Vande Mataram. Welcome students. Students, आज हम Class-12 biology chapter 1 reproduction in organism पर डिस्कस करेंगे। ये Lecture1 Part-2 है। पार्ट 1 में हमने Asexual Reproduction, reproduction introduction दिया था उस पर, और उसमें हमने Asexual Reproduction के बारे में डिस्कस किया था। बट इस लेक्चर में हम Asexual Reproduction को और डिटेल में समझेंगे और वन बाय वन पूरा लेक्चर जो होगा NCERT based रहेगा और एक भी टॉपिक्स को छोड़ा नहीं जाएगा, सारे टॉपिक्स कवर होंगे from binary fission to budding to sporulation, vegetative propagation, zoospores, aplanospores, सारे टॉपिक्स, Gemmulation, सारे टॉपिक्स को कवर किया जाएगा। और हम, हम लोग एक एक टॉपिक को साइड बाय साइड देखते हैं। Students, see here types of asexual reproduction. First one is fission, विखंडन। फिजन को विखंडन कहते हैं। फिजन जो होता है बेटा, विखंडन मतलब टूटना। When any organism breaks into two, then it is called as fission. Fission जो होता है वो दो प्रकार का होता है, पहला होता है binary fission, दूसरा होता है multiple fission. Means binary fission बेटा क्या होता है? Binary fission में जैसा कि पिछले लेक्चर में बताया जा चुका है, बाई मीन्स होता है बेटा दो और फिजन मीन्स होता है टूटना। When one organism breaks into two organism then it is known as binary fission. Binary fission का एग्जाम्पल बेटा जैसे बताया गया था आप लोग को, अमीबा का एग्जाम्पल बताया गया था, अमीबा। और इसमें हम डिस्कस कर रहे हैं बेटा Binary fission Bacteria में भी होता है, तो under favourable condition. Binary fission कब होता है, होता है बेटा, इसको आप देखेंगे ये फेवरेबल कंडीशन में होता है। इसको आप पूरी तरह से याद करेंगे कि Binary fission जो होता है वो फेवरेबल कंडीशन में होता है। अमीबा में भी होता है, Bacteria में भी होता है। तो Bacteria यहाँ पर देखा जा रहा है, तो Bacteria में हम देखते हैं अंडर फेवरेबल कंडीशन जो Bacteria होता है, इसका जो साइटोप्लाज्म होता है, यह साइटोप्लाज्म ग्रो करता है, मीन्स अपने आप को कई गुना कर लेता है साइटोप्लाज्म। और जो न्यूक्लियस होता है यानी जो न्यूक्लियर मटेरियल होता है यह भी डबल हो जाता है। न्यूक्लियर मटेरियल जो होता है वह भी डबल हो जाता है। और Bacteria जो होता है ये ग्रो इन साइज हो जाता है, बड़ा हो जाता है। और उसमें क्या होता है, जिसका साइटोप्लाज्म मीन्स इसका जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन में एक फुरो डेवलप हो जाता है बेटा। फुरो मीन्स एक खांच डेवलप हो जाती है, उसे हम कहते हैं फुरो। वह खांच जो होती है वह प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर धंसने के द्वारा बनता है, यह फुरो है। और ये जो फुरो होती है प्लाज्मा मेम्ब्रेन की, वह अंदर और गहरी होती चली जाती है और यह न्यूक्लियर मटेरियल को दो बराबर भाग में और साइटोप्लाज्म को दो बराबर भाग में काट देती है। और यहाँ पर जो है, डीपेंस हो जाती है फुरो, और डीप, डीपेंस होकर जो है ये Organism को दो पार्ट में डिवाइड कर देती है। तो यहाँ पर जो होता है ये two daughter, two daughter Bacteria are formed, बन जाते हैं। तो इस विधि को हम कहते हैं फिजन। मीन्स फिजन में क्या है, एक Organism जो होता है वो ब्रेक कर जाता है two organism under favourable condition में। और इसमें आप देखिए बेटा क्या होता है, यहाँ पर Bacteria है, तो Bacteria जो है एक Bacteria, इसमें देखिए जो पेरेंट Bacteria है इसी का जो है अब विभाजन हो जाता है दो Bacteria में, यानी कि इसमें जो पेरेंट होता है उसकी मृत्यु नहीं होती है, उसका मृत्यु नहीं होता, वो फिर रिजुविनाइल हो जाता है, यानी कि वह पेरेंट जो होता है फिर नेक्स्ट जनरेशन में जाकर जो है वह डेवलप हो जाता है और इसमें उसकी पेरेंट की मृत्यु नहीं होती है। Multiple fission, multiple fission जो होता है वह अमीबा में होता है अंडर अनफेवरेबल कंडीशन में। Binary fission favourable condition में होता है, multiple fission unfavourable condition में होता है। इसमें क्या होता है, अमीबा के ऊपर जो होता है हार्ड जो है सिस्ट फॉर्मेशन हो जाता है और इस पूरे स्ट्रक्चर को कहते हैं Encystment. मीन्स अमीबा का जो प्रोटोप्लाज्म होता है वह मूव कर जाता है सेंटर में और सेंटर की तरफ मूव करके जो होता है इसका न्यूक्लियर मटेरियल जो होता है वो हंड्रेड, लगभग हंड्रेड पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है और उस न्यूक्लियर मटेरियल जो है वह साइटोप्लाज्म में घिर जाता है और इसके ऊपर हार्ड कवरिंग जो हो जा बन जाती है और ये इसकी प्रोटेक्शन करता है। मीन्स हाई टेम्परेचर से, एसिड से इसकी सुरक्षा करता है अमीबा का। और इस पूरे स्ट्रक्चर को कहते हैं सिस्ट फॉर्मेशन ऑफ सिस्ट और इसको कहते हैं Encystment. और इसके ऊपर जो वाल होती है इसको कहते हैं सिस्ट वाल। और on return of favourable condition जो सिस्ट वाल होता है वो वाटर को ऑब्जर्व करता है और वाटर को ऑब्जर्व करने के बाद वह फट जाता है और इसमें छोटे छोटे जो है अमीबुली जो होते हैं, छोटे अमीबा जो है वो बाहर निकल आते हैं, फिर वो ग्रो हो जाते हैं। Next one is budding, मुकुलन कहते हैं इसे हिंदी में। जो Budding होता है it is outer growth, means external growth on the surface of simpler organism, जैसे Yeast हो गया, Hydra हो गया, Sycon हो गया। तो इन पर क्या होता है, फेवरेबल कंडीशन में जो होता है बड का फॉर्मेशन होता है और बड जो होता है वह टूट कर जो है नए Organism को जन्म देता है। तो Budding बेटा दो प्रकार का होता है। Budding जो होता है एक पहला होता है External Budding और दूसरा होता है Internal Budding. जो External Budding होता है वह Exogenous in nature होता है और Internal Budding जो होता है Endogenous in nature होता है। जो Budding एक्सटर्नल जो Budding है, जैसे Yeast, एग्जाम्पल इसका Yeast, Yeast में हम क्या देखते हैं कि Yeast जो होता है अंडर फेवरेबल कंडीशन इसके आउटर सरफेस पर जो है एक छोटा जो है बड का फॉर्मेशन हो जाता है, मीन्स आउटग्रोथ होता है इस पर छोटा। और इसमें क्या होता है, इसका न्यूक्लियर मटेरियल जो Yeast का न्यूक्लियर मटेरियल इसमें ट्रांसफ़र होता है और ट्रांसफ़र होने के बाद यह जो बड होता है वह धीरे धीरे ग्रो करता है साइज में और ग्रो करने के बाद जो है पेरेंट जो है Yeast पर जो है ये ग्रो कर रहा है और वह इससे न्यूट्रिएंट्स लेता है, अपने साइटोप्लाज्म को ग्रो करता है और बड़ा हो जाता है। और बड़ा होने के बाद कुछ समय के बाद जो है ये जो बड होते हैं यह डिटैच हो, हो जाते हैं। मीन्स यह बड जो होता है वह टूट जाता है और टूट कर जो है नए Yeast को जो है जन्म देता है। इसे हम कहते हैं Budding. और वह जो है ये External Budding है, यह Exogenous in nature है। केस Hydra में भी देखने को मिलता है बेटा। Hydra में अंडर फेवरेबल कंडीशन, Hydra में जब फूड एक्यूमुलेशन ज़्यादा हो जाता है तो उसमें Hydra के पेरेंट बॉडी पर जो है स्मॉल आउटग्रोथ होता है, निकलता है। वो आउटग्रोथ जो है धीरे धीरे बड में परिवर्तित होता है और ये बड जो है पूरा जो है एक पेरेंट स्मॉल जो है स्ट्रक्चर बना लेता है और पेरेंट बॉडी से जो है डिटैच हो जाता है और एक नए Organism को जन्म देता है। Hydra बेटा जो होता है किस फाइलम का सदस्य है इसे हम आपको बता दे रहे हैं। ये फाइलम जो सीलेंटेटा बहुत से लोग जान भी रहे होंगे। और इसका दूसरा नाम बेटा जो है नाइडेरिया का सदस्य है Hydra. मैं आपसे क्वेश्चन पूछ रहा हूं कि Hydra में एक, अ, स्टिंगिंग सेल्स पाया जाता है, स्टिंगिंग सेल्स, उस स्टिंगिंग सेल्स का बेटा क्या नाम है जो कि हेल्प करता है प्रे को कैप्चर करने में और ये डिफेंस मैकेनिज्म में इसका मदद करता है Hydra को। उस स्टिंगिंग सेल्स का या उस डिफेंसिव ऑर्गन्स का आप नाम बताएंगे, उसे हमें कमेंट करिएगा आप। नेक्स्ट हम देखते हैं जो है Budding जो होता है आपको दिखता है, इसमें Sycon में भी दिखता है बेटा। जो Sycon है, Sycon में भी जो है Budding दिखता है, Sycon में भी बड होता है, अंडर फेवरेबल कंडीशन फॉर्म होता है। और ये जो बड होता है वह धीरे धीरे बड़ा होता है और बड़ा होने के बाद इसमें सारे स्ट्रक्चर्स पेरेंट के डेवलप हो जाते हैं और वह डिटैच होकर जो है गिर जाता है नीचे और नए Sycon को जन्म देता है, नए कॉलोनी को फॉर्मेशन करता है। ये देख रहे हैं Sycon, Sycon बेटा किसका सदस्य है, ये किस फाइलम का सदस्य है, फाइलम पोरीफेरा का। आप देख रहे हैं ये जो फाइलम पोरीफेरा का सदस्य जो Sycon है, आप देखिए इसके बॉडी जो होती है स्मॉल जो है, इसकी बॉडी पर छोटे-छोटे जो छिद्र पाए जाते हैं, जो पोर्स होते हैं, उस पोर्स का नाम बेटा ऑस्टिया है, जो कि आपने नाइन्थ में पढ़ा है। उसके बाद आप यहाँ पर देखिए ऊपर जो है एक बड़ा छिद्र होता है, जो बड़े छिद्र होते हैं इस बड़े छिद्र को कहते हैं बेटा ऑस्कुलम, ऑस्कुलम है। और इसके ऊपर जो है स्मॉल स्पिक्यूल्स पाए जाते हैं, ये देखिए स्मॉल स्पिक्यूल्स, कंटिकाएं छोटी-छोटी पाई जाती हैं, यह ये स्पिक्यूल्स कहलाता है, जो कि इसका स्केलेटन बनाता है Sycon का। और इसमें आप देख रहे हैं ये आपका बेस, Sycon का ये बेस है और ये पा-, फाइलम पोरीफेरा का सदस्य है। ऑस्टिया से बेटा वाटर इनसाइड की तरफ आता है, अंदर की तरफ आता है, और ऑस्कुलम से जो होता है वाटर बाहर की तरफ निकलता है। Next type of budding is that is internal budding, ये Endogenous in nature होता है, उसे हम कहते हैं Gemmulation।
Gemmulation that is formation of gemmules, formation of gemmules, gemmules का बनना ही कहलाता है जेमुलेशन। और जिस ये Budding का एक बेटा प्रकार है, जैसे हमने देखा Budding का एक्सटर्नल जो होता है, जो Exogenous इन नेचर होता है, यानी कि वो बॉडी के किसी Organism के आउट ग्रोथ, बॉडी के ऊपरी हिस्से में जो बड का फॉर्मेशन होता है उसे हम कहते हैं External Budding. और जो Budding जो होता है बेटा इंटरनल मीन्स बॉडी के इंटरनल साइड में फॉर्मेशन होता है, जो कि Endogenous इन नेचर होता है, उसे कहते हैं जेमुलेशन। जेमुलेशन का जो, जो फॉर्मेशन होता है जेम्यूल्स का, वह बेटा होता है Fresh water sponges में, Fresh water sponge में होता है। मीन्स फाइलम पोरीफेरा के सदस्यों में ये पाया जाता है जेमुलेशन। और जैसे ये हो गया Spongilla, Spongilla is a fresh water sponge, उसमें जो होता है वह जेम्यूल्स का फॉर्मेशन होता है under unfavourable condition. Unfavourable condition में जेम्यूल्स का फॉर्मेशन होता है। और जेम्यूल्स बेटा यहाँ पर दिखाया गया है इसका स्ट्रक्चर, यह NCERT बुक्स से सीधा पूरा आधारित है, आप इसे देखें। यह जो जेम्यूल जो होता है यह जेम्यूल है, और जेम्यूल में बेटा ये देखिए, ये जो आउटर जो सरफेस है इसको, इसको पिनाकोसाइट बोलते हैं, पिनाकोसाइट। और यह बेटा इसमें कंटिकाएं जैसा बताया गया, तो जो स्पाइंस पाए जाते हैं इनके स्पॉन्जेस के बॉडी सरफेस पे जो छोटी छोटी स्पाइंस पाए जाते हैं इसको स्पिक्यूल्स कहते हैं, स्पिक्यूल्स। और यह देखिए यह है आर्कियोसाइट, आर्कियोसाइट्स हैं। This are totipotent cells. This archaeocytes have, uh, have ability to form new organs और न्यू Organism. मीन्स जो आर्कियोसाइट होता है टोटीपोटेंट इन नेचर होता है। इन सेल्स में ये क्षमता होती है, कैपेसिटी होती है कि पूरे Organism को फॉर्म कर सकते हैं। और ये बेटा ये देखिए माइक्रोपाइल, ये माइक्रोपाइल है, माइक्रोपाइल मीन्स जब फॉर्मेशन ऑफ जेम्यूल, जब जेम्यूल बन जाता है अंडर अनफेवरेबल कंडीशन में, तो ये क्या होता है, वह पेरेंट बॉडी से जो है वह निकलता है और निकल कर जो है वो वाटर सरफेस, वो वाटर में जो है पूरे, अ, घूमता हुआ टहलता हुआ वो जो है कहीं भी जो है जाकर जो है वह गिर सकता है, बीज की भांति जो है, यानी कि ये डिस्पर्सल में मदद करता है। मीन्स जो आप देखते हैं जो पोरीफेरा के जो सद-, सदस्य होते हैं वो बेटा सेडेंट्री होते हैं, मीन्स एक जगह स्थिर होते हैं, वह एक जगह स्थिर होते हैं, स्टेबल होते हैं, वह मूव नहीं कर सकते हैं। तो इनकी जो कॉलोनी होती है वह एक जगह पर ही ग्रो करती है। तो यह एक ऐसा माध्यम बनाया गया है, अ, इसमें एक ऐसा एडेप्टेशन बनाया गया है, इसने ऐसा दिया है फॉर्मेशन ऑफ जेमुलेशन कि जेम्यूल जो होता है वह उनकी बॉडी में इंटरनल बड की तरफ फॉर्म हो जाता है। जब वो ग्रो कर जाता है तो उनकी बॉडी से निकल कर पानी में फ्लोट करता हुआ वह कहीं भी जाकर जो है वो ये गिर जा, गिर कर बीज की तरह नए Organism को जो है ग्रो कर सकता है। यानी ये कॉलोनी को एक स्थान से दूसरे स्थान में जो है ग्रो करने में मदद करता है। Next type of asexual reproduction is regeneration, इसे पुनरुद्भवन कहते हैं। Means the ability of organism to secure lost body parts. Means किसी भी Organism का जो बॉडी पार्ट्स अगर इंजरी से कट जाए और फिर से नया बन जाए तो इस प्रक्रिया को कहते हैं Regeneration. जैसे सैलामेंडर में, सैलामेंडर का यदि उसका पाम कट गया, लिम्ब जो है कट गया, कटने के बाद फिर से जो है धीरे धीरे वो नया जो है रीग्रोथ हो गया, तो इसे हम कहते हैं, कहते हैं Regeneration. जैसे Regeneration जो होता है बेटा प्लेनेरिया में भी पाया जाता है, Hydra में भी पाया जाता है, great power of regeneration Hydra में भी होता है, और various types of, uh, sponges means Porifera में भी। मीन्स Regeneration जो होता है it is regrowth in an injured region. Means यह जो होता है रीग्रोथ मीन्स पुनर् जो है ग्रोथ हो जाता है बॉडी पार्ट्स का, जो लॉस्ट बॉडी पार्ट्स होता है। Regeneration होता है दो प्रकार का होता है, एक होता है एपीमॉर्फोसिस और दूसरा होता है Morpholaxis. तो एपीमॉर्फोसिस में क्या होता है बेटा, इसका एग्जाम्पल जो है एपीमॉर्फोसिस का, जैसे, अ, regain of limb in salamander. Salamander में जो लिम्ब है मीन्स कटा हुआ जो लिम्ब है फिर से आ जाए तो इसे हम कहते हैं एपीमॉर्फोसिस। और जो Morpholaxis होता है इसमें क्या होता है कि इसमें पूरी बॉडी जो है अगर कहीं से लॉस्ट बॉडी पार्ट्स अगर कट जाए तो कटने के बाद पूरा Organism नया बन जाता है, इसे कहते हैं Morpholaxis. Means Morpholaxis is a type of regeneration in which the organism retain whole morphology from small number of cells. Means the ability of organism to form whole organism from small number of cells, it is called as morpholaxis. जैसे आपका देखिए बेटा इसमें जो होता है प्लेनेरिया हो गया, प्लेनेरिया कट गया और कटने के बाद जो है पूरा प्लेनेरिया जो है वह जिसके दो पार्ट हैं, दोनों पार्ट जो है नए प्लेनेरिया को बना लेते हैं। उसी प्रकार से जैसे Hydra में, Hydra में भी देखने को मिलता है Morpholaxis. इसमें क्या है, Hydra का अगर बॉडी पार्ट टूटता है, कट जाता है, कटने के बाद जो है नया Hydra बन जाता है, इसे हम कहते हैं Morpholaxis. Next mode of asexual reproduction is sporulation. Sporulation जिसे हिंदी में बीजाणु जनन कहते हैं। स्पोरुलेशन होता क्या है बेटा? Formation of asexual spores in lower plants like algae, fungi and bacteria. तो जो लोअर प्लांट्स होते हैं बेटा उनमें एसेक्सुअल मोड का एक प्रकार है स्पोरुलेशन, और उसमें स्पोर्स बनते हैं। जो स्पोर्स होता है, spores are small minute structures which are formed in lower plants and they have ability to form new organism after germination. जो स्पोर्स होता है वह जर्मिनेट होने के बाद जो है नए Organism को जन्म देता है।
तो स्पोर्स जो होता है या it is product of asexual reproduction and there is no formation of gametes and no fertilization of gamete took place in the process of formation of spores. तो स्पोर्स बेटा जो होता है वो दो प्रकार होता है, पहला है जू स्पोर और दूसरा है एप्लानोस्पोर। जो जू स्पोर होता है बेटा, these are motile spores, means ये जो स्पोर होते हैं इनमें चलने की शक्ति होती है, क्षमता होती है और ये एक स्थान से दूसरे स्थान पे जा सकते हैं। And after germination they give rise to new plant. Example Blastocladiomycota and Chytridiomycota. मैं नेक्स्ट वन इज एप्लानोस्पोर। जो एप्लानोस्पोर होता है बेटा, यह नॉन मोटाइल स्पोर्स होते हैं, means they have no ability to move from one place to another and this spores are और like stable and they after with the help of wind और water they can move from one place to another. Example ये जो है डायनोफ्लैजिलेट्स, ग्रीन एल्गी। इसका हम एग्जाम्पल बेटा इधर देखते हैं। एक एग्जाम्पल इसका है राइजोपस। राइजोपस जो होता है बेटा, जिसे हम कहते हैं फफूंद, फफूंद या दहिया लग जाता है, जिसे कहते हैं अचार मुरब्बे में जो दहिया लग जाता है वह राइजोपस है। राइजोपस में हम देखते हैं इसमें इसका जो बॉडी होता है, यह देखिए बॉडी है इसका जो कि माइसीलियम का बना होता है। The plant body of fungi is made up of mycelium and mycelium is a group of hypha. Mycelium किसका बना होता है बेटा? हाइफा का बना होता है। Hyphae, a group of hyphae make mycelium and this mycelium are thread like structures and, uh, fungi are saprophytic. जो फंजाई है, जो राइजोपस है, सेप्रोफाइटिक होता है, यह सड़े गले पदार्थों पर उगता है और उस पर क्या होता है, यह अपने भोजन को एक्वायर करता है। इसका जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन होता है वो सेप्रोफाइटिक होता है, मीन्स अपने जो डाइजेस्टिव एंजाइम्स होते हैं उसको यह सिक्रीट करता है बाहरी फूड मटेरियल पर और उसको डाइजेस्ट करता है। डाइजेस्ट करने के बाद जो सिंपलर ऑर्गेनिक फूड मटेरियल होते हैं उसको एब्जॉर्ब करता है अपने न्यूट्रिशन के लिए, means saprophytic mode of nutrition show करता है। तो जो राइजोपस जो होता है बेटा, इसका देखिए बॉडी देखिए ये स्टोलन दिखा रहा है, और जब ये फ्रूटिंग बॉडी होती है यानी इसका जब समय आता है मीन्स रिप्रोडक्शन का, तो इसमें देखिए यह फिलामेंट लाइक स्ट्रक्चर बनाता है जिसे कहते हैं स्पोरेंजियोफोर, और स्पोरेंजियोफोर के ऊपर जो है एक फ्रूटिंग बॉडी डेवलप होता है, सैक लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसे कहते हैं स्पोरेंजियम। इस स्पोरेंजियम के अंदर जो होता है बेटा स्पोर्स भरे होते हैं, और जो स्पोर्स जो होता है आफ्टर इसको फटने के बाद, स्पोरेंजियो, स्पोरेंजियम के फटने के बाद ये स्पोर्स जो होते हैं स्मॉल स्ट्रक्चर जो होते हैं वो रिलीज हो जाते हैं और विंड की सहायता से ये पूरे एटमॉस्फेयर में उड़ जाते हैं और जहाँ पर ये स्थान पाते हैं वहाँ पर ये जर्मिनेट होकर नए राइजोपस को जन्म देते हैं।
Next type of spore is conidia. Conidia are asexual non motile spores of fungus formed at the tip of hyphae named Penicillium. Conidia जो होता है बेटा एक प्रकार का एसेक्सुअल स्पोर है, नॉन मोटाइल इन नेचर होता है, जो कि पेनिसिलियम नामक जो फंगस होता है उस पर उसके हाइफे के टिप पर जो है फॉर्म होता है। These are round structures, these are round structures form at the tip of hyphae of fungus named Penicillium notatum. जो पेनिसिलियम जो होता है बेटा फंगस, और उसके हाइफे के टिप पर देखिए राउंड स्ट्रक्चर बनता है और इनको हम कहते हैं कोनिडिया। और ये जो कोनिडिया होता है यह फॉर्म करता है जो फिलामेंट होता है उसे कहते हैं कोनिडियोफोर, जिसके ऊपर जो है यह, अ, स्थित होता है, लोकेट होता है। और ये जो कोनिडिया होता है यह मैच्योरिटी के बाद यह मेन प्लांट बॉडी से जो है टूटता है और टूटकर नए प्लांट को जो जर्मिनेट करता है। This is conidia. Yes students, आज के लिए इतना ही। अपने next lecture that is lecture number 1 part 3 में हम लोग next type of asexual reproduction that is vegetative propagation के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे, जैसे कटिंग क्या होता है, ग्राफ्टिंग क्या होता है, टिश्यू कल्चर क्या होता है, लेयरिंग क्या होता है, what is clone, why sexual reproduction is considered as better mode of reproduction than asexual reproduction के जैसे टॉपिक पर डिस्कस करेंगे डिटेल में। That's all for today, thanks for watching.